दोस्तो तुम्हारा attitude कैसा भी हो? कैसा आप भी? अगर इस वीडियो को देखने के बाद वो winning attitude नहीं बना तो सीधा डिसलाइक मार देना पर अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब करके ही जाना और एक request वीडियो को पूरा देखना क्योंकि ये वीडियो आपका attitude चेंज करने वाला है So let's start the video दोस्तो attitude दो तरगा होता है एक winners attitude और दूसरा होता है losers attitude जब Steve Jobs और उनकी team iPhone डिजाइन कर रहे थे तब उनकी team ने एक phone बनाया चोकि size में थोड़ा बड़ा था इस पर Steve Jobs ने अपने team को instructions दिये कि इसे और slim बनाओ पर team का कहना था कि वो phone को इससे ज़ादा slim नहीं बना सकते इस पर Steve Jobs ने side में पड़े एक fish tank में उस phone को डाल दिया fish tank में phone को डालने के बाद उससे कुछ bubbles बाहर आए और फिर Steve Jobs ने अपने team से कहा अगर इस phone में हवा के लिए जगह है तो इसका मतलब है हम इसे और slim बना सकते है यह होता है winner's attitude और दोस्तों यह कोई पैदाईशी नहीं आता यह हमें खुद develop करना पड़ता है दोस्तो winning attitude बंदे को वो नजरिया देता है जिससे कि वो दुनिया को एक अलग नजर से देख पाता है और इसलिए जहां पर बाकियों को सिर्फ problems दिखते है वहाँ यह बंदा opportunity खोज लेता है एक बंदा था वो बोलने में हकलाता था उसका सपना था कि उसे actor बनना है पर उसके हकलाने की वज़र से उसे कहीं पर भी काम नहीं मिला पर जिद्धी बंदे ने हार नहीं मानी इसने खुद का एक show बनाया और उसमें वो बिना एक शब बोले सिर्फ उसकी हरकतों से लोगों को असाता था और ये show सूपर डूपर हीट हुआ लोगों नहीं इसे काफी पसंद भी किया अब तो शायद आप समझी गये होंगे मैं बात कर रहा हूं मिस्टर बीन की अगर अपने अंदर की कमी की वज़े से इन्होंने हार मान ली होती तो कैये ये दुनिया उन्हें अप्रिशेट करती कभी नहीं दोस्तो प्रॉब्लम्स सब के लाइफ में होती है जब तक आप जिंदा हो ये प्रॉब्लम्स रहेंगी पर उस प्रॉब्लम को कैसे देखना है ये आप पर डिपेंड होता है इसलिए सिचुएशन कितनी भी खराब हो उसमें अची चीज़ डूणने की कोशिश करो जोकि मेरा experience बोलता है कि प्रॉब्लम्स कभी अकेली नहीं आती वो अपने साथ बहुत सारी opportunities भी लेकर आती है पर हमारा focus प्रॉब्लम्स पर इतना होता है कि हम उस opportunity को देख ही नहीं पाते दोस्तो याद रखना ये दुनिया उनी लोगों को याद रखती है जो अपने प्रॉब्लम्स से लड़कर कुछ हट कर कर जाते है परना बाकियों को तो प्रॉब्लम्स खुद दबा दिता है जहां हम एक बार fail हो गए तो हार मान देते है वाइस बंदे को 30 बार job से reject कर दिया गया था और ये कोई high profile job के लिए apply नहीं कर रहा था एक waiter के job के लिए apply कर रहा था फिर भी से reject कर दिया गया पर इसके attitude ने इसे हार नहीं मानने दी और इसने अपने हर failure को एक अलग नजर से देखा उनसे सीखता गया और जिसे waiter के job के लिए reject कर दिया गया था आज वही बंदा चाइना का सबसे अमीर इंसान है क्या पात है न ये होता attitude का power और दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना गलतिया उनी से होती है फिल वही होते है जो लोग try करते है और इनकी गलतियों की कोज वही लोग करते है जो खुद कुछ नहीं करते इसलिए अपनी सोच, अपना नजरिया, अपना attitude इतना positive रखो कि लाइफ में कितनी भी बड़ी problem आने दो आप उससे भी भिड़ जाओगे अपने attitude को पहार जैसा बना जिसे कि कोई बवंडर भी इलाना सके और failure को accept करना सीखो fail सब होते है जो भी बंदाज काम्याब है वो कभी न कभी fail हुआ था Microsoft जैसी multi billion dollars की company बनाने वाले Bill Gates भी track और data नाम की companies में fail हो चुके है अमरिका के 16th president Abraham Lincoln President बनने से पहले बारा बार election हार चुके थे अगर इन लोगों ने पहले एक दो attempts में ही हार मानली होती तो शायद ही आज में आपको इनके बारे में बता बता इसलिए failure से डरो मत उनसे सीखो दोस्तों आप शौक हो जाओगे 90% लोग fail होने के डर से कुछ नया try तक नहीं करते इसलिए failure को देखने का अपना नजरिया बदलो fail होना कोई बुरी बात नहीं है हमेशा याद रखना आप अपने success से जादा failure से सीखते हो और ये 90% लोग वही की CPT life जीते है और जो बाकी के 10% लोग होते है न ये कुछ हटके सूचते है और failure से लड़के कामियावी के लिए try भी करते है और ये वही लोग है जो हमेशा भीड की वज़ा बनते है भीड का हिस्सा नहीं अब ये आपको decide करना है कि आपको 90% लोगों में शामिल होना है या फिर उन 10% लोगों में दोस्तो इस वीडियो का हैं में हम एक बहुत ही अच्छी स्टूरी से करेंगे एक गाव में एक बंदा रहता था जो की बहुत शराब पीता था उसके तो बेटे थे जो रोज उसे इस हालत में देखते थे दस साल पाल पहला बेटा अपने पिता की तरह ही शराबी बन गया पर दूसरा बेटा आएस ओफिसर बन गया जब दोनों से भी उनकी इस situation का कारण पूछा गया तब दोनों का भी जवाब सेम ही था दोनों ने कहा आज मैं जो भी हूँ अपने पिता की वज़े से हूँ दोस्तों यहाँ प्रॉब्लम तो दोनों का भी सेम ही था पर उनके आटिव्ड ने दोनों को अलग बना दिया प्रॉब्लम्स आ कॉमन बट आटिव्ड मेंक्स दिफरेंस धिंक कॉन में इस विल्पावस्टार, सब्सक्राइब प्रॉब्लम्स आटिव्ड प्रॉब्लम्स प्रॉब्लम्स